महावीर बजरंग वली की सुनों का था ध्यान लगाए स्वनम खुट मन को मोहे हैं काधे मुझ जने उलगाए लालत लखमस तक पे सो है गले पुशु माला लटकाँ हात वजरो और धजा विराजे भगतों पे रहते हैं कहाँ पवन पुत्र अंजनी के लाला के सिरी रंदन भी कहलाए सिरी राम के दूत प्रभूजी जिनकी महिमान वरनी जाए सिव जी के एक ग्यारवार उद्र है काल भी देखें तो डर जाए एक समय की बात है भगतों हनुमत को रही भूक सताय लाल फल समझे है सूर को कभी देख छालान लगाए सूर देव को जाके पकड़े दातों तले लिये हैं दवाए घोरा अंधेरा छाया जग में तीनों लोक गए घबराए राहु इंद्र के पास में पहुँचा सारी बात दिया बतलाए क्रोधित इंद्र ने कपी के उपर दिया है अपना वजर चलाए कपी के मुँपे वजर लगा तो सूरज मुँ से बाहरा आए मुर्च तो हो कपी गिरे धरापे मांजना रही चिलाए वायू देव भिया पहुँचे हैं उत्र को सीने से हैं लगा आये रोने लगी हैं अंजना माता वायू देव भी क्रोध में आये वायू ने बहना बंद कर दिया वायू ने बहना बंद कर दिया तीनों लोक गए घब राए संकट में सभी प्राणी फस गयें लगे किसास अभी रुक जाए वायू देव को क्रोधित देखें देव ता पवन के पास में आये देव ता वायू देव से बोलें वायू देव दो वायू बहाए वरना प्राणी मर जाएंगे इस रिष्टी का नास हो जाए आपके कुत्र को सभी देव ता वर देने को गए है आये वायू ने बहना शुरू किया है तीनों लोक गए हरसा ब्रह्म्हा ने वर्दान दिया है अस्त्र सस्त्री से छूना पाई इंद्र देव वर्दान दिये हैं बजर बीस बेबी फल हो जाए फुत्र तेरा पल साली होगा पुत्र तेरा पल साली होगा प्रभुराम का भक्त कहाए बलपूती पित्या वर देकर देवता स्वर्ग लोक में आये हनुमान सुगरिव के संग में सिरिमुक परवत गए है आया दो वीर सुगरिव ने देखे दर के मारे गए घवरा तीर धन उस दोनों के हाथ में रहे प्रक्रमी वीर दिखाए तरा देख सुगरिव को हनुमत धनुधारी के पास में आये राम लखन से प्रचे पूछे रामु प्रभु ने दिया बताए चरन राम के पकड़ हनुमत हनुमत को प्रभु गले लगाए राम लखन हनुमान मिले हैं मिलके तीनों गए हरसान कांधे बिठा के राम लखन को कंधे बिठा के राम में लखन को हनुमत सुगरिव के पास में लाएं कि ये प्रभु सुगरिव से मैत्री बाली को दिये मारी गिराए बना दिया सुगरिव को राजा सभी सिया की खोज में आय सागर तट पे सैना पहुची सागर बहुत ही चोड़ा दिखाया पार सो मिल सागर की चड़ाई कौन पार कर लनका जाए एक रिशी के श्राप की कारण हनुमत बल थे गए भुलाएं रीच सनापत जाओं मन्त ने दिया हैं बल को याद दिलाएं भीशन ग्रजन की कपीने जैसरी राम का नारा लगाएं चरण से दव कर परवत कापे कपीने ती है छलांग लगा आकाश मार्ग से अनुमत बोले आकाश मार्ग से अनुमत बोले साथियो सुलो ध्यान लगा शीता जी की खोज करूंगा दूंगा सारी सक्ति लगा जीता जीगर नहीं मिली तो रावण को पकडूंगा जाएं बांद के रावण को लाउंगा मुझको कोई रोक न पाएं पवन तने चले पवन वेग से लगातार वो उड़ते जाएं बिना विरान की कपी जा रहें तनिक ठकान न होने पाएं समुर्देव ने मन में सोचा इनको तुँ आराम कराएं समुर्देव मैं नाक से बोलें लो तुम अपना सिखर बढ़ाएं अपने सिखर पे हनुमान को थोड़ी देर तुम लो बैठा हनुमान जी ठक गए होंगे हनुमान जी ठक गए होंगे इनको दो आराम कराएं समुर्देव की बात को सुनकर मैं नाक ने दिया है सिखर बढ़ाएं हनुमान जब पास आए तो मैं नक बोले सीस जुकाएं मेरे ऊपर विश्राम किजिए इसके बाद लंका को जाएं हनुमान मैं नाक से बोले बात को सुननो ध्यान लगाएं जब तक प्रभू का कारे न कर लूँ मुझको तनिक भी चैने ना आएं हनुमान आगे को बढ़े हैं लेने परिच्छा सुरसा सर्पों की जो माता लगती राह को रोक खड़ी मुहबा रूप भयानक सुरसा बनाई हनुमान के सनमुखाई सुरसा अनुमान से बोली हनुमान से सुरसा बोली तुमको मार जाऊंगी खाएं पड़ी जोर की भूख लगी हैं आज मैं तुमको छोड़ू नाए हनुमान सुरसा से बोले बात को सुलो ध्यान लगाएं रामकर कर लोट के आऊं तब तुम लेना मुझको खाएं बहुत नौपे मिला है भोजन बचके तुम मुझसे ना जाएं अपनी भूख मैं सांत करूंगी फसुन तेरी बात मैं आएं खुस हो करके आज देवता भोजन मुझको है दिलवाएं छोड़ूंगी ना तुमको बंदर बंदर मेरे मन को भाएं हनुमान सुरसा से बोले मुझको लो आहार बनाएं क्रोध में आकर हनुमान जे क्रोध में आकर हनुमान जे लिये हैं अपने तन को बढ़ाएं सुरसा ने तब सोलायो जन अपने मुझको दिया बढ़ाएं सोलायो जन का मुझ देखे उन्ह कपी तन लिया बढ़ाएं बढ़ाएं बतिस यो जन का तन कीना चो सट यो जन सुरसा भलाएं जैसे सुरसा बदन बढ़ाएं ता सुद गुन का पिरूप दिखाएं सोयो जन जमान हन कीना मसक समान का पिरूप बनाएं चोड़ी मू के अंदर भुसकर सिगरी हनुमत बाहरा आएं सुरसा अपने रूप को बदली अति सुन्दर वो रही दिखाएं सुरसा बोली हनुमान से हे हनुमान यहां से जाएं कारज मेरा पूरा हो गया कारज मेरा पूरा हो गया देवोने है मुझे पैठाएं तेरी परिक्षा लेने आई परिक्षा में तू सपल हो आएं तुस्से कोई जीत न सकता इसमें कोई संकाना आएं तीनों लोक में कोई नहीं जो तेरे सन मुख़ा टकराएं रामकार को पुढ़ने करोगे मेरी बाणी सत्य हो जाया सिरवाद दे सुरसा चली है कपी चरण में सीस जुकाया हरसित हुए हनुमान चले है जिसका बल थाये न थाया सिरी रामका लगा के नारा नील गगन में उड़ते जाया कपी पार कर गए समुंदर सुन्दर लंका रही दिखाए हनुमान ची लंका देखे हनुमान ची लंका देखे देखे कपी का मन हरसा है बड़ी सुन्दर लंका नगरी सुन्दर व्रिक्षे रहे दिखाए सुन्दर सुन्दर फूल खिले हैं भवरे रहे गुंजार लगाए सीतल मंद सुबंदित वायू बहती महक विखरती जाए मन को मोहने वाली छटाती चार चाप परकती लगाए हनुमान ची लंका के मन में योज न रहे बनाए कैसे जाओ लंका के अंदर हनुमत सोच रहे थे उपाए दिन में जाना खीक नहीं है रातरी में जब सब सोजाए सुक्ष मरूब धारन करके मैं जाओंगा लंका में समाए धूर से दुर्गम दुर्ग लगता है बहुत से पहरी रहे दिखाए सोचत सोचत रात हो गई छोटा रूप लिये है बनाए मन में नाम सीराम कले के कभी लंका में गए समाए चारो और भयानक पहरा चिडियां भी परमार न पाए राख्षसों के संग राख्षसी चारो तरफ से पहरा लगाए सुंदर ही सुंदर नगर बसा था जो देखे देखत रह जाए सणक चरा है सारे सुंदर चारो तरफ समुंद्र दिखाए सुद सोने की पनी थि नगरी जलासे जगे जगे दिखला एं जलासे में सोने की सिड़िया जलासे की सोभा को बढ़ा एं साब धानी से हनुमान जे चुपके चुपके हनुमान जे द्रिश देखते बढ़ते जाएं पहरेदार लंका की लंकनी जिससे आँखे न धोखा खाएं रावन की बहना लगती थी जिससे कोई बच न पाएं परचाया भी न जराएं तो खीची सिकार को जाती खाएं मुख राक्ष शिणी लंका की थी जिससे कोई पार न पाएं सबसे मुख्य जो था दरवाजा उस पे ही वो पहरा लगाएं छिपकर भी कोई जा नहीं सकता बिना अग्या के कोई न जाएं बहुती चकन न रहती थी अति भयानक रूप बना जो देखे उसको डर जाएं दर डर के मुर्छित हो जाएं हनुमान जी बढ़ रहे आगे लंकिनी से रह टकराएं लंकिनी ने पहचाने लिया है हनुमान को रही डराएं कौन हो यो धा सिग्र बत लाओ चोरों की तरह क्यों छिपके जाएं क्या तुम को ये पता नहीं है चोरों को लेती आहार बना इसे पहले की तुझको खा जाऊं दे तुँ अपना रहस्य बता क्यूं तुँ चोरों की तरह है घुस्ता कौन है तु और कहा से आ नर पा नर का निस दिन भख्षन कर लेती हूँ भूक मिटाएं बिना खुन पी ये नहीं रहती लंकिनी मेरा नाम कहाएं हनुमान जी मन में सोचे यदी सोर लंकिनी मचाएं सभी राक्षस हो करें कठे सभी राक्षस हो करें कठे जाएंगे मेरे पास में आएं सीता मा को खोज न पाऊँ बात जो सबको पता लग जाएं मैं बेहुस कर दू लंकिनी को दू जा नहीं है कोई उपाएं मुर्चित कर आगे बढ़ जाऊँ हनुमान के मन में आएं ऐसा सोच के हनुमान जी गए लंकिनी के पास में आएं पाएं हाथ से बज रंगी ले कि अपर हार लंकिनी पे जाएं मुझ से खून बहने लगा है गिरी धरा पे मुर्चा खाज सिक्र ही उटके खड़ी हो गई हनुमत से रही बात बताएं मैंने तुम्हें पहचान लिया है रामदूत हनुमत कहलाएं मुझ से ब्रह्मा जी ने कहा था मुझ से ब्रह्मा जी ने कहा था द्रेता युग में एक पानराई सीता जी की खोज करेगा मुष्टी का देगा तुझ पे चलाएं उसके प्रहार से मुर्चित होगी समझो लंखा बच नहीं पाएं जब ऐसा हो तब तुम समझना राबन भी अब मारा जाएं प्रम सोभाग है मेरा हनुमत तेरा दर्शन गई में पाएं निर्भय हो के प्रभेश करो तुम तुमको अब कोई रोक न पाएं हनुमान परवेश किये हैं रहे सिया का पता लगाएं छान मारे हैं कोना कोना सीता को कहीं देख न पाएं मन दोदरी को देखें हनुमत सुंदर रूप दिया भरवाएं सोचे यही हो सायद सीता सोचे सायद यही हो सीता मन दोदरी रही मुसका ये तो सीता हो नहीं सकती उनके समझ में गया है आएं बहुत दुखी होगी सीता माता ये नारी तो रही मुसका ये तुखी नारी कभी हस नहीं सकती गई हनुमत के समझ में आएं खोज करते हुए आगे बढ़ गए बीती रात भोर हो जाएं राम नाम हनुमान सुने हैं उए अचम्भित कौन है आएं निचे निच जर निकट निवासा यहां कहां से सजना राम के भक्त के पास में पहुँचे देखे बभीशन को मुसका ये बभीशन से हनुमान जी पूछे बभीशन ने दिया बतला आएं असो कुवार्टिका में तुम जाओ असो कुवार्टिका में तुम जाओ वहीं तुमको सीता मिल जाओ असो कुवार्टिका में जा पहुँचे बभीश पे हनुमत आसल लगाएं सब से छुप कर वहां पे बैठे किसी को भी ना पता चल पाएं सीता जी को देख रहे हैं सीता को देखने न भराएं काटा हुआ सरीर है सुप के सिर के बाल जटा सी दिखाएं राम नाम का जाप कर रही आख से आसु रही बहाएं सोक से भरी आ सोक से कहती कहीं से तुम अगनी दोलाएं मैं जल कर भस्मू हो जाऊं जीने की अब इच्छा ना सीता जी को देख के हनुमत चुपके से दियंगूठी किराएं आपूठी को समझी अगेठे अंगूठी को समझी अगेठी सीता मन ही मन हरसा एक और से जब देखी अंगूठी सिरी राम लिखा दिख लाएं सिरी राम जिस धारण करते देख अचम्भित रही दिखा देख के मन में सीता सोची माया से ना बानाया जाएं प्रिक से उतरे हनुमान जी सीता मा के पास में आएं सीता मा के पास में आके रहे अपना पर चैवत लाएं राम दूत में मात जान की मेरा नाम हनुमान कहाएं सत बजन कहता हूँ आपसे प्रभू राम की सपत को खाएं मैं ही मुद्रिका को लाया हूँ आपकी गोदि में दिया गिराए रामे नाम का दासु हुआ है तो सीरी राम का दासु हुआ है तो सीता जी को रह समझाए सीता बोली हनुमान से बात को सुलो ध्याने लगाए नरबा नर की संगत कैसी मुझको पहले दो समझाए कैसे संगत हुई प्रभू से हनुमत सारी बात बताए सीता को विश्वास हो गया प्रीत कहो कछुवर निन जाए फुल कित हो गया हनुमान जी चरन पकड के आसु बहाए सीता मा हनुमान से बोली राम लखन का हाल बता याद भी करते हैं की नहीं वो कहके नै नना नीर बहाए सर्व समर्त हो दे मुझे भूले उनकी चिंता रही सता हैं सीता मा की बचनों को सुनके सीता मा की बचनों को सुनके आनुमान बोले सीस नवाए मेरे प्रभू मुझे से बोले हैं किसको दर्द अपना दिखला सीता बिन कोई दर्द न समझे सीता नहीं मेरे पास में हाँ प्रेमी मन की प्रीत को जाने इससे आगे कुछ कह नहीं पाए सीता जी हनुमान से बोली कद में तुम बड़ छोट दिखाए कैसे लड़े रक्छस से बंदर मुझको तो कुछ समझ ना आए सीता मा की बाते सुने है हनमत लिया कार बढ़ाए पड़ा भी सान रूप दिखलाया सीता जी को विश्वास दिलाए अच्छ सिधी नो निधी के दाता मा से आसिरवाद वो पाए भूक लगी हनुमान जी को दो भूक लगी हनुमान जी को तो सीता मा से रहे बताए दो आदिस मा फल को खाके लू मैं अपनी भूक मिटाए सीता जीने आदेस दिया है हनुमान निर्भै हो आए फल खाए तर तोरा ललागे दिये भारी उत पात मचाए लगे उखाड के पेड फेकने देखे के बहुत से राक्षस आए हनुमान राक्षस को मारे पास रवन के राक्षस आए जाके रावन से बोले हैं एक बंदर जो फल को खाए असुख वाटिका में आया है दिया भिशन उत पात मचाए पेड़ों खाड के मार रहा है बहुतों को मर दिया गिरा रावन ने जब बात सुनी है रावन ने जब बात सुनी है अच्छे कुमार को दिया पिठा अपने संग में से ना लेकर अच्छे कुमार गया है आया अच्छे कुमार को देखे हनुमान क्रोध के मारे बदन थरा आया अच्छे कुमार कुमार दिये है पियम पुरी को दिये पिठा आया अच्छे कुमार की मौत सुना है रावन गया क्रोध में आया मेगनात को रण में भेजा बोला सुन्लो ध्याने लगाए उस बंदर को बांध के लाओ अपने हाथों दुंगा सजाए उसको अपने हाथ से मारू तभी करोध मेरा सांत हो पाए इंदर जीत तब रण में आए रहबल साली वीर दिखाए हनुमान देखे मेगनात को अनुमान देखे मेगनात को जो की इनर जीत कहलाए उसके साथ में बहुत से योधा देखे के हनुमत क्रोध में आ योधाओं को लगे मारने पेड उखाड के रहे चलाए घोडे सहित सार थी मारे रत को धूल में दिये मिलाए मेगनात के छाथी पे मुका हनुमान ने दिया चलाए मुर्छित हो के गिराधरा पे सारी सैना रही चलाए सुनते सोर पे होड़ सी तूटी मेगनात को गुसा आए ढीशन गरजना की वीर ने दिया है वो ब्रह्म सस्त्र चलाए हनुमान को बाल्धि दिया है दिया रवण के पास मिलाए बीस भुजा दस सिरका रवण बीस भुजा दस सिरका रवण जिसको देख के कल डर जाए रवण पूछा कोन है बंदर अपना पर चैदो बतलाई शी राम का दू तू मैं तो मेरा नाम हनुमान कहाए राम प्रभू जागत के स्वामी जिसकी पत्नी चुरा के तुलाए वापस कर दो सीता मा को नहीं तो लंका बच नहीं पाए तू भी ना बचने पाएगा कुल सही तू नश्ट हो जाए हनुमान की बाते सुनके गया प्रोध में रावन आए बद कर डालो इस बंदर का रावन ने आदे से सुनाए बहुस राख्चस मारने दोडे तबी विवीशन बीच में आए रावन से विवीशन बोले बात को सुनिये द्यान लगाए नीती विरोध न दूत मारिये बोले विवीशन सीर नवाए भी विवीशन की बात को सुनके रावन फिर आदे से सुनाए कपी की ममता पूछ में होती पूछ में ही दो आग लगाए पूछ बढाए हनुमान जी राक्षस कपड़ लपेटे ती जाए कपड़ लपेटे राक्षस गणोंने दिया कूछ में आग लगाए उल्टी पल्टी कभी लनका जारे बीशन ग्रजना रहे लगाए लनका में हाहा कारे मच गया बीशन की दे पुटिया बचा लनका दहन हनुमान जी करके सीता मा के पास में आए बोले मा मैं अब जाओंगा बोले मा मैं अब जाओंगा मांगे विदा कप सीस नवाए चुडा मनी उतार के माने कपी के हाथ में दिया थमाए हर सितले हनुमान चले है भीशन गरजना रहे लगाए पल में समुन्दर पार किये है पास गए से ना के आए चुडा मनी दिया राम प्रभू को मा का संदिस दिया बताए राम प्रभू हनुमान को देखे अपनी गले से लिए लगाए कथा लिखे हैं संजय किवारी इस मीता ने दी है सुना कारलस जी ने रिकोड किये हैं